हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका paper hacker के यूट्यूब चैनल में। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी इकाई नंबर फर्स्ट, ठीक है, बीए फर्स्ट सेमेस्टर का हिंदी जो आपका पत्र है, कार्यालय हिंदी का स्वरूप, उद्देश्य और क्षेत्र का, उसका जो सेकंड सेमेस्टर है उसके इसमें जो है यूनिट फर्स्ट को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यूनिट फर्स्ट में आपके क्या क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है, यूनिट फर्स्ट किससे संबंधित है? कार्यालय हिंदी का स्वरूप जो होता है, उद्देश्य और क्षेत्र से ये संबंधित है, ठीक है। तो इसमें पहला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, देखो पहला आपका जो प्रश्न है वो कह रहा है कार्यालय हिंदी की विशेषता है। कार्यालय जो हिंदी है उसकी विशेषता क्या है? अनुप्रयुक्तता, वैज्ञानिकता, सामाजिकता या सभी। तो यहाँ पर जो कार्यालय हिंदी की विशेषताएं हो जाएंगी वो हो जाएंगी सभी, ठीक है। जो कार्यालय हिंदी की विशेषता हो जाएंगी वो हो जाएंगी अनुप्रयुक्तता, सामाजिकता और वैज्ञानिकता, ये तीनों हो जाती हैं आपकी कार्यालय हिंदी की विशेषताएं। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, शेयर बाजार शब्द प्रयोजन मूलक हिंदी का किस प्रयुक्ति से संबंधित है? जो शेयर बाजार शब्द है ये आपका किससे संबंधित है, ठीक है, ये किस क्षेत्र में आपको आता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो वाणिज्यिक होता है, ठीक है, वाणिज्यिक जो होता है, वाणिज्यिक मतलब शेयर बाजार का संबंध किससे है? आर्थिक संबंध, आर्थिकता से संबंधित है। तो ये कौन से में आ जाएगा? वाणिज्यिक में ये आ जाता है। इसका संबंध ना तो साहित्यिक से है, ना विधि से है, ना प्रशासनिक से है, इसका संबंध हो जाता है आपका वाणिज्यिक से। ऐसे ही नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, नेक्स्ट हमारा प्रश्न कह रहा है कि अनेक भाषाओं की उपस्थिति के कारण, ठीक है, जिन सुविधाजनक विशिष्ट भाषा के माध्यम से व्यक्ति और व्यक्ति, राज्य और राज्य, राज्य और केंद्र, देश और विदेश, ठीक है, इनके बीच में संपर्क जो स्थापित किया जाता है, क्या कह रहा है वो, अनेक भाषाओं की उपस्थिति के कारण जो राज्य राज्य के बीच में, देश देश और व्यक्ति के बीच व्यक्ति के बीच में संबंध जो स्थापित किया जाता है उसे कि कौन सी भाषा कहा जाता है? उसे जब हम व्यक्ति से व्यक्ति के बीच में बात कर रहे होंगे तो उस चीज को <clears throat> कौन सी भाषा कहेंगे? तो यहाँ पे बताना है राष्ट्रभाषा हो, राष्ट्रभाषा होती है वो, या राजभाषा होती है, मानक भाषा होती है, संपर्क भाषा होती है, ठीक है। तो जो हम व्यक्ति से व्यक्ति के बीच में बात कर रहे होंगे तो उसे हम क्या कहेंगे? संपर्क भाषा, ठीक है, संपर्क भाषा हम उसे कहेंगे क्योंकि एक दूसरे से संपर्क के लिए हम उसे यूज कर रहे हैं। ऐसे ही जैसे जो जो भाषा किसी विशिष्ट राज्य में प्रयुक्त रूप से प्रमुख रूप से प्रयुक्त होती है, जैसे किसी भी राज्य की कोई भी प्रमुख भाषा होती है तो उसे क्या भाषा क्या कहते हैं, यहाँ पे आपको बताना है उसे क्या कहते हैं, ठीक है। उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं, मानक भाषा कहते हैं, राज्य भाषा कहते हैं या प्रयोजन मूलक भाषा कहते हैं, ठीक है। तो आपको डाउट होगा दो ऑप्शन में, राष्ट्रभाषा में और राज्य भाषा में। तो ये चीज आप याद रखेंगे कि उसे राज्य भाषा कहते हैं। राष्ट्रभाषा वो होती है जिसे राष्ट्र ने घोषित किया हो, ठीक है, लेकिन जिसमें राज्य के प्रमुख रूप से प्रयुक्त होती है, जिसमें उसके कार्य हो रहे हैं, उसे उसकी राज्य भाषा कहा जाता है।
ऐसे ही नेक्स्ट प्रश्न <coughs> आपका है, प्रयोजन मूलक हिंदी की कितनी शैलियां हैं? ठीक है, आपको यहाँ पर बताना है कि प्रयोजन मूलक हिंदी की शैलियां कितनी है। सात, छः, पाँच, चार। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सात। प्रयोजन मूलक हिंदी की कितनी शैलियां हो गई? सात शैलियां होती हैं। ऐसे ही डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के अनुसार प्रयोजन मूलक हिंदी के कितने रूप हैं? यहाँ पर आपको बताना है जो भोलानाथ तिवारी हैं उनके अनुसार प्रयोजन मूलक हिंदी के कितने रूप हैं। छः, पाँच, चार, तीन। <clears throat> तो आपको पता है यहाँ पर छह जो है उनके रूप हो जाते हैं। ऐसे भाषा के किस रूप में अलंकार होते हैं? तो जो अलंकार होते हैं आपको बताना है वो किस रूप में होते हैं, भाषा के कौन से रूप में अलंकार होते हैं। ठीक है, तो हम कौन से रूप में अलंकार को पढ़ रहे होते हैं? हम उन्हें साहित्यिक में पढ़ रहे होते हैं, प्रयोजन मूलक में पढ़ रहे होते हैं, राजभाषा में। तो हम उसे किस में पढ़ रहे होते हैं? साहित्यिक भाषा में अलंकारों को पढ़ रहे होते हैं। ठीक है, आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा यहाँ से, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो अगला प्रश्न आपका कह रहा है कि राजभाषा का तात्पर्य क्या होता है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि राजभाषा क्या होती है। क्या जिसमें हम संपर्क सूत्र संपर्क करते हैं एक दूसरे से वो कहलाती है, या मानक भाषा कहलाती है, या रा, राज की काज कामकाज की जो भाषा होती है वो कहलाती है। तो यहाँ पर जो राजभाषा होती है उसका अर्थ सीधा होता है आपका राजकाज की भाषा, यानी कि जो राज्य में काम हो रहा है उसकी जो भाषा है वही क्या होगी, राजभाषा आपकी कहलाती है। अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, संविधान की किस धारा के संविधान की किस धारा के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया है। यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सी धारा के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया है। तो आपका जो भाग सत्रह है, ठीक है, जो भाग सत्रह है उसकी तीन सौ तैंतालीसवीं धारा जो है, ठीक है, तीन सौ तैंतालीसवीं धारा के अंदर क्या है, हिंदी को राजभाषा का दर्जा आपको दिया गया है। ठीक है, हिंदी को राजभाषा का दर्जा आपको आपका दिया गया है। और पूछता है ये, और क्या पूछ रहा है कि संविधान सभा ने हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव स्वीकार कब किया था, ये चीज आपको बतानी है। छब्बीस जनवरी को किया था, पंद्रह अगस्त को किया था, चौदह सितंबर को किया था, या दो अक्टूबर को किया था। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास। ठीक है, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास। तो इसी दिन को हम क्या मनाते हैं, राष्ट्रीय हिंदी दिवस भी मनाते हैं। ठीक है, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। इसी प्रकार से हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है, ठीक है, तो ये सबको पता होगा आपको हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है, देवनागरी जो लिपि होती है इसमें किसको लिखते हैं हम, हिंदी भाषा को लिखा जाता है, न खरोष्टी में, न चित्रलिपि में, न ब्राह्मणी में। ठीक है, हिंदी भाषा को हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं, ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होने वाली हिंदी को, जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होने वाली हिंदी को प्रयोजन मूलक हिंदी कहा जाता है। ये परिभाषा किसकी है? क्या उदय नारायण की है, महेंद्र सिंह रावत की है या मोटरी सत्यनारायण सत्यनारायण की है? ठीक है, तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मोटूरी सत्यनारायण। ठीक है, आपका सही आंसर क्या हो गया? मोटूरी सत्यनारायण। ऐसे ही आपकी जो तेरह नंबर क्वेश्चन है, ये क्या कह रहा है कि कौन सी भाषा का प्रयोग राजकीय प्रयोजनों के लिए भारत की केंद्र सरकार करती है? जो कौन सी भाषा का प्रयोग जो है अपनी राज्य राजकीय प्रयोजन के लिए भारत की जो केंद्र सरकार है वो करती है। तो यहाँ पर जो दोनों भाषाएं आपकी जो होती हैं, हिंदी और अंग्रेजी, इन दोनों भाषाओं का प्रयोग जो है केंद्र के द्वारा किया जाता है। ऐसे ही खड़ी बोली शब्द का जो प्रयोग है वो सबसे पहले आपको बताना है किसके द्वारा किया गया था? सदल मिश्र, केशवदार, केशवदास, भारतेंदु हरिश्चंद्र या लल्लू लाल। तो <clears throat> जो लल्लू लाल, <clears throat> ठीक है, लल्लू लाल जो थे इनके द्वारा क्या किया गया था? लल्लू लाल के द्वारा खड़ी बोली शब्द जो है इसका इस्तेमाल किया गया था। ठीक है, तो हमारा आंसर नंबर बी क्या हो जाएगा यहाँ पर, सही आंसर हो जाएगा। ऐसे ही राष्ट्रभाषा का जो तात्पर्य है वो क्या होता है? राष्ट्र की भाषा जो होती है वो क्या होती है, ये आपको बताना है। तो बहुसंख्यक लोगों की जो भाषा होती है उसे ही क्या कहते हैं? राष्ट्रभाषा कहते हैं, ना कि सरकारी कामकाज वाली, ना बहुसंख्यक वाली, बहुसंख्यक लोगों की भाषा। ठीक है, ये द ऑप्शन भी इसमें क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। तो <clears throat> मातृभाषा को राष्ट्रभाषा नहीं कहते हैं। ठीक है, ये चीज याद रखेंगे। जैसे हमारी देश में कई मातृभाषाएं हैं लेकिन सभी राष्ट्रभाषाएं नहीं हो सकती। इसी प्रकार से अगला जो प्रश्न है हमारा वो कह रहा है कार्यालय हिंदी का क्षेत्र है। कार्यालयी हिंदी का क्षेत्र क्या होता है? टिप्पण, प्रतिवेदन, प्रारूपण या उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा यहाँ से, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि कार्यालय हिंदी को दफ्तरी भाषा नाम किस विद्वान ने दिया था? कार्यालय जो हिंदी है उसको दफ्तरी भाषा नाम किस किस विद्वान ने दिया था? तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा डॉक्टर हरदेव बाहरी। इन्होंने क्या किया था? दफ्तरी भाषा नाम दिया था। ठीक है, कार्यालय हिंदी को, कार्यालय हिंदी को कौन सा नाम दिया था? दफ्तरी भाषा, दफ्तर में यूज करने वाली भाषा। ठीक है, ऐसे ही मुहावरेदार भाषा कौन सी होती है? मुहावरेदार भाषा कौन सी होती है ये आपको बताना है। तो प्रयोजन मूलक होती है, कार्यालय होती है, या कार्यालय में मुहावरे वाली प्रयोग कर सकते हैं? नहीं। तो जो साहित्यिक भाषा होती है वो क्या होती है? मुहावरेदार भाषा होती है। कार्यालय हिंदी का गुण है, यहाँ पर आपको बताना है औपचारिकता, तार्किकता, सरलता या सभी। तो जो गुण हो जाएगा वो हो जाएगा सभी। ठीक है, औपचारिकता, तार्किकता, सरलता, ये सभी क्या हो जाएंगे? कार्यालय हिंदी के गुण हो जाएंगे।
आपके। ऐसे ही हमारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है, कार्यालय हिंदी की विशेषता क्या होती है? तो कार्यालय जो हिंदी होती है वो होती है अनुप्रयुक्तता, सामाजिकता, वैज्ञानिकता या सभी। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा डी ऑप्शन, उपयुक्त सभी। यानी कि जो कार्यालय हिंदी की विशेषता है वो सभी होती हैं, ठीक है, कार्यालय हिंदी की विशेषताएं सभी होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, पंद्रह नंबर, राष्ट्रभाषा का तात्पर्य है। राष्ट्र की जो भाषा क्या होती है, बहुसंख्यक लोगों की भाषा होती है, अभी आपको बता दिया था, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पर जो अगला प्रश्न है हमारा वो क्या कह रहा है, प्रशासनिक हिंदी का संबंध है, ठीक है। प्रशासनिक हिंदी का जो संबंध होता है वो किससे होता है, रोजगार परक हिंदी से, कार्यालय हिंदी से, पर, परिनिष्ठित हिंदी से या मानक हिंदी से। तो आपका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि रोजगार परक हिंदी से प्रशासनिक हिंदी का संबंध होता है। ऐसे ही कामकाजी हिंदी का तात्पर्य क्या है, कार्यालय जो हिंदी होती है कार्यालय में प्रयुक्त होगी, कार्यालय किसमें क्या किसके लिए प्रयुक्त होता है, कामकाज के लिए। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। ये कह रहा है कि मनुष्य की अभिव्यक्ति का प्रमुख माध्यम क्या है, मनुष्य कुछ भी अभिव्यक्त करने के लिए किसका उपयोग करता है, ठीक है, या तो इशारों का करेगा, किसका करेगा। तो सबसे प्रमुख माध्यम क्या हो जाता है उसका, भाषा, क्योंकि भाषा के द्वारा ही अभिव्यक्त करने का मतलब है अपने अंदर के विचारों को व्यक्त करना, ठीक है। तो अपने अंदर के विचारों को व्यक्त करने के लिए वो किसका प्रयोग करेगा, भाषा का प्रयोग करेगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, वह हिंदी जिसका व्यवहार वाणिज्यिक, पत्राचार, व्यापार, संगीत, चिकित्सा, रसायन शास्त्र आदि क्षेत्रों में प्रयोग होता है उसे कहते हैं। वह हिंदी जिसका व्यवहार वाणिज्यिक, पत्राचार में, व्यापार में, संगीत में, चिकित्सा में, रसायन शास्त्र, इन सभी क्षेत्रों में प्रयोग जिसको किया जाता है वह किस कौन सी भाषा होती है, कार्यालय हिंदी उसे कहते हैं, ठीक है। कार्यालय हिंदी का प्रयोग वाणिज्यिक, पत्राचार, व्यापार, संगीत, इन सभी क्षेत्रों में किया जाता है। ऑफिशियल लैंग्वेज को हिंदी में क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तो ऑफिशियल लैंग्वेज ही कार्यालय हिंदी को ही क्या कहते हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज कहते हैं, ठीक है। कार्यालय हिंदी का जो अर्थ क्या होता है, ऑफिशियल लैंग्वेज होता है। यहाँ पर जो कह रहा है कि यदि कार्यालय हिंदी की प्रवृत्ति की जांच करें तो हम पाते हैं कि कार्यालय हिंदी का एक विशिष्ट रूप विकसित हो गया है। ये कथन किसने कहा था, ये इनमें से आपको बताना है कि ये वाला कथन किसने कहा था, तिवारी जी ने, दास ने, या ठाकुर दास ने, या चतुर्भुज सहाय ने, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चतुर्भुज सहाय का ये कथन है, ठीक है। भारत के संविधान के किस भाग में कहा गया है संघ की राजभाषा हिंदी एवं लिपि जो होगी वो देवनागरी लिपि होगी। तो ये आपको पता होगा भाग एक में ये चीज लिखी हुई है, ठीक है, भाग एक में हमारी ये चीज लिखी हुई है।
कार्यालय हिंदी की <coughs> विशेषता क्या होती है ये आपको बताना है। <coughs> क्या निर्वैयक्तता होती है, असंदिग्धता संदिग्धता होती है, या तथ्यों में स्वपूर्णता एवं स्पष्टता होती है। जो कार्यालय हिंदी होती है उसमें उसके सारे तथ्यों में क्या होती है, स्वपूर्णता होती है और स्पष्टता होती है। यानी कि ये तीनों ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हैं, ठीक है, तीनों ऑप्शन हमारे बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, देखो, राजभाषा संबंधी संवैधानिक प्रावधानों में कार्यालय हिंदी के क्षेत्राधिकार के संबंध में राजभाषा नियम कब पूरी तरह से स्पष्ट किया गया था। हमें बताना है कि राजभाषा संबंधी संवैधानिक जो प्रावधान है, ठीक है, उनमें कार्यालय जो हिंदी है उसके क्षेत्राधिकार, यानी कि जो कार्यालय हिंदी थी उसके क्षेत्र के अधिकार, यानी कि वो कहाँ कहाँ प्रयुक्त की जाएगी, इसके जो है इसके नियम जो थे वो कब स्पष्ट किए गए थे। तो उसके नियम जो स्पष्ट किए गए थे वो किए गए थे सन 1970 में, ठीक है, सन 1970 में इसके नियम स्पष्ट किए गए थे। ऐसे ही हिंदी के प्रचार प्रसार हेतु सरकार के दायित्वों का उल्लेख कौन से आर्टिकल में है, यानी कि ये पूछना चाह रहा है कि संविधान के कौन से आर्टिकल में हिंदी का जो प्रचार प्रसार हम करते हैं, ठीक है, इसे फैलाने का कार्य करते हैं, वो किसमें लिखा हुआ है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए कह रहा है आपका 351, आर्टिकल नंबर 351, यही क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राष्ट्रपति द्वारा राजभाषा आयोग एवं समिति का गठन किया जाएगा। इसमें आपको बताना है किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राष्ट्रपति द्वारा राजभाषा आयोग और समिति का गठन किया जाएगा। तो ये आपका आर्टिकल हो जाएगा 344। इसमें क्या कहा गया है कि राष्ट्रपति द्वारा राजभाषा आयोग और समिति का गठन किया जाएगा, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप प्रत्येक क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ते चलेंगे, ठीक है। तो कार्यालयी भाषा का उद्देश्य क्या है? कार्यालयी भाषा का उद्देश्य होता है हिंदी का प्रचार प्रसार करना, देश की राष्ट्रभाषा सुनिश्चित करना, हिंदी को सम्मान दिलाना, या सभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कार्यालय जो हिंदी के क्षेत्र अधिकार को किस नियम के अंतर्गत स्पष्ट किया गया है? तो राजभाषा नियम 1955 जो है उसके अंतर्गत कार्यालय हिंदी के क्षेत्र अधिकार को स्पष्ट किया गया है, ठीक है। कार्यालय हिंदी के क्षेत्र अधिकार को किस नियम के अंतर्गत स्पष्ट किया गया है? तो 1955 के अंदर जो है इसको स्पष्ट किया गया है। कार्यालय हिंदी की कार्य पद्धति के अंतर्गत आती है। आपका 36 क्वेश्चन कह रहा है कार्यालय हिंदी की कार्य पद्धति किसके अंतर्गत आती है? ये संघीय कार्य पद्धति के अंतर्गत आती है, राज्य शासन कार्य पद्धति के अंतर्गत आती है, सचिवालय कार्य पद्धति के अंतर्गत आती है, या इन सभी के अंतर्गत आती है। तो ये जो है ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा, ठीक है।
समूह जो का होता है इस क्षेत्र के अंतर्गत कौन सी भाषा का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर आपको बताना है समूह का में कौन सी भाषा प्रयुक्त होती है। तो जो ऑप्शन नंबर ए यानी कि हिंदी जो होती है वो समूह का में प्रयुक्त होती है, ठीक है। उसके अंतर्गत अपने राज्यों में सरकारी कामकाज की भाषा कौन सी होती है, हिंदी। ऐसे ही खा में कौन सी भाषा प्रयुक्त होती है, तो आपको बताना है हिंदी और अंग्रेजी दोनों, ठीक है। हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाएं कौन सी हैं, खा में प्रयुक्त होती है। ये मैंने अभी बताया था आपको। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, चौदह सितंबर को, ठीक है। चौदह सितंबर को आपका हिंदी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि राजभाषा के लिए नेशनल लैंग्वेज शब्द किसने प्रयुक्त किया था, ठीक है। ये आपको बताना है कि राजभाषा जो होती है यानी कि राष्ट्र की भाषा जो है उसके लिए नेशनल लैंग्वेज शब्द किसने प्रयुक्त किया था, नेशनल लैंग्वेज। तो आपके जो सी राजगोपालाचारी जी थे इनके द्वारा जो नेशनल लैंग्वेज है इसके लिए राजभाषा के लिए ये वर्ड इस, इनके द्वारा इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। सी राजगोपालाचारी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, देखो संसद की जो कार्यवाही है वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होगी, ये संविधान का कौन सा अनुच्छेद कहता है आपका। तो आर्टिकल नंबर 120 जो है ये कहता है कि आर्टिकल नंबर 120 कहता है कि संविधान की जो संसद की जो कार्यवाही है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में हो सकती है, ठीक है। राजभाषा जो आयोग है इसका गठन कब किया गया था ये आपको बताना है, ठीक है। राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया था, छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ सत्तर या उन्नीस सौ पचपन में, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका क्या कह रहा है, उन्नीस सौ पचपन। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, उन्नीस सौ पचपन, ठीक है। भारत के कानून या विधि, कानून को क्या कहते हैं, विधि मंत्रालय में राजभाषा विभाग की स्थापना कब की गई, यानी कि जो भारत के कानून या मंत्रालय में राजभाषा जो विभाग है उसकी स्थापना कब की गई थी, तो उसकी स्थापना की गई थी आपकी उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है। उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी। उन्नीस सौ पचपन में गठित जो प्रथम राजभाषा आयोग था, ठीक है, अभी हमने देखा कि उन्नीस सौ पचपन में राजभाषा आयोग का गठन हुआ था, तो ये किसकी अध्यक्षता में गठित हुआ था ये आपको बताना है। तो इसका जो अध्यक्ष, इसकी जो अध्यक्षता की थी वो की थी आपकी बीजी खैर ने, ठीक है। प्रथम राजभाषा आयोग का अध्यक्ष आपसे पूछेगा तो आपको बताना है कि बीजी खैर उसके प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे। कार्यालयी भाषा किसे कहते हैं, अभी हमने पढ़ा थी कि कार्यालयी भाषा क्या होती है, ठीक है। तो जिस भाषा में हमारे देश और प्रदेश के सारे कामकाज होते हैं, ठीक है, जिसके कार्यालयी कामकाज होते हैं उसे क्या कहते हैं हम, उसको का, कार्यालयी भाषा कहते हैं। ऐसे विभाषा जो होती है वो किसे कहते हैं, विभाषा। ये पूछ रहा है आपसे विभाषा किसे कहते हैं। तो विभाषा पता है क्या होता है, हिंदी भाषा की, ठीक है, या जो मूल भाषा होती है।
उसकी प्रमुख बोलियां जो होती हैं, जो हिंदी भाषा की प्रमुख बोलियां होंगी उन्हें ही हम क्या कहेंगे, विभाषा कहेंगे। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा कह रहा है कि हिंदी क्षेत्र की प्रमुख बोलियों को, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी क्या कह रहा है, हिंदी क्षेत्र की प्रमुख बोलियों को। तो सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हिंदी शब्द की उत्पत्ति कहाँ हुई थी, ये आपको <laughs> याद रखना है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ईरान में हिंदी शब्द की उत्पत्ति हुई थी। एक ईरानियों का ग्रंथ है जैन अवेस्ता, ठीक है, <clears throat> ये हमारे ऋग्वेद से मिलता है, ठीक है, हमारे <clears throat> Rigveda से मिलता जुलता है ये। ऐसे ही निम्नलिखित में से किसने अपने साहित्य में हिंदी शब्द का प्रयोग किया, ये पूछ रहा है निम्नलिखित में से किसने अपने साहित्य में हिंदी शब्द का प्रयोग किया था। तो यहाँ पर आपको बताना है किसने किया था, अलबरूनी, अल-फजल, अबुल फजल या अमीर खुसरो या सभी। तो ये तीनों ने ही हिंदी भाषा का प्रयोग किया था, यानी कि उपर्युक्त सभी हमारा सही आंसर हो जाएगा। जफरनामा में भाषा के लिए किस शब्द का प्रयोग मिलता है? जफरनामा में भाषा के लिए जो है हिंदी का प्रयोग मिलता है, ठीक है, हिंदी का प्रयोग मिलता है। हिंदी भाषा का जन्म कहाँ से हुआ था आपको अगर पूछता है तो आप बता देंगे कि शौरसेनी अपभ्रंश जो है हिंदी भाषा का जन्म हुआ था, ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। हिंदी को देसी भाषा के रूप में मान्य करने वाले कौन थे? Captain William, captain William Prime, captain Taylor या उपयुक्त सभी। तो डी ऑप्शन क्या कह रहा है आपका, उपयुक्त सभी, ठीक है, उपयुक्त सभी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, हिंदी में नई चाल में ढली हिंदी किसने कहा था? हिंदी को नई चाल में ढली हिंदी ये किसने कहा था? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, आज महावीर प्रसाद ने, चंद्रधर शर्मा ने या आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो इसका सही आंसर क्या है आपका, हरिश्चंद्र के द्वारा नई चाल में ढली हिंदी हिंदी को कहा गया था, ठीक है। ऐसे ही अगला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, हिंदी भाषा की आदि जननी है। हिंदी भाषा का जन्म कहाँ से हुआ है? आपको सभी को पता है हिंदी भाषा का जन्म संस्कृत से हुआ है। तो इसका सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हिंदी भाषा का जन्म कहाँ से हुआ है, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका यूनिट फर्स्ट जो है इसके सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। ऐसे ही आपकी सारी आठों यूनिट के क्वेश्चन हम हमारे द्वारा कराए जाएंगे, ठीक है। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले अगली वाली यूनिट में। अगली यूनिट यानी कि यूनिट नंबर सेकंड में आपसे फिर से मिल, मिलते हैं, ठीक है। धन्यवाद।